Nitish Kumar ji भीम संसद का आयोजन कर बिहार को एक बार पुनः जातीय उन्माद में धकेलने का प्रयास कर रहे हैं राजद के साथ मिलकर। क्या ये बताएंगे कि आज तक इन्होंने कितने दलितों, महादलितों को राज्यसभा भेजने का काम किया है? उनके उत्थान के लिए उन्होंने क्या किया है आज तक, इनको बताना चाहिए। मुसहरों के लिए इन्होंने जो टोला शिक्षक अथवा टोला सेवक की जो बहाली की थी, क्या उसका हुआ, क्या परिणाम निकला, ये भी इनको बताना चाहिए। ये सिर्फ उनको वोटिंग टूल्स की तरह इस्तेमाल करते हैं।
नीतीश जी एक बार पुनः बिहार को जातीय उन्माद में ढकेल रही है। यह हमारा नहीं बल्कि बीजेपी प्रवक्ता नीरज कुमार का कहना है। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। 26 नवंबर को जेडीयू ने बड़ा दाव खेला है और ये दाव भीम संसद सम्मेलन का है। आपको बता दें, इस सम्मेलन में लाखों दलितों का जुटान होगा। इसमें Nitish Kumar अपने महादलितों की ताकत दिखाएंगे और इस वोट बैंक को भी सुरक्षित करने की कोशिश करेंगे। और इसी पर अब पलटवार किया है भाजपा प्रवक्ता नीरज कुमार ने। उन्होंने कहा है कि एक बार फिर से Nitish Kumar बिहार को जातीय उन्माद में ढकेल रहे हैं और Nitish Kumar जी ये बताइए कि आज तक आपने कितने महादलित को राज्यसभा में भेजने का काम किया है। पहले हम आपको उनकी बातों को सुनवाते हैं कि क्या कुछ कह रहे हैं नीरज कुमार।
Nitish Kumar ji भीम संसद का आयोजन कर बिहार को एक बार पुनः जातीय उन्माद में धकेलने का प्रयास कर रहे हैं राजद के साथ मिलकर। क्या ये बताएंगे कि आज तक इन्होंने कितने दलितों, महादलितों को राज्यसभा भेजने का काम किया है? उनके उत्थान के लिए उन्होंने क्या किया है आज तक, इनको बताना चाहिए। मुसहरों के लिए इन्होंने जो टोला शिक्षक अथवा टोला सेवक की जो बहाली की थी, क्या उसका हुआ, क्या परिणाम निकला, ये भी इनको बताना चाहिए। ये सिर्फ उनको वोटिंग टूल्स की तरह इस्तेमाल करते हैं। उनके उत्थान के लिए इन्होंने आज तक एक भी काम बिहार में नहीं किया है।
तो देखिए, आगामी चुनाव को लेकर बिहार में राजनीति तेज हो चुकी है, जहां जाति सर्वे की रिपोर्ट भी आ चुकी है और इस राज्य में किस जाति के कितने लोग हैं ये भी सार्वजनिक कर दिया जा चुका है। और इसके बाद जो है तमाम पार्टी अब जाति की राजनीति करने लगी है। इससे पहले भी आपको बता दें, भाजपा ने यादव सम्मेलन कराया था जिसमें हजारों की संख्या में यादव समाज उपस्थित हुए थे और अब जो है जेडीयू बड़ा दाव खेलने वाली है और अब भीम संसद सम्मेलन कराकर जो है अब लाखों महादलितों का जुटान करने वाली है और इस महादलितों का ताकत दिखाने वाली है कि किस तरीके से जो महादलित है वो Nitish Kumar के साथ है। और इसी पर भाजपा ने अपना रिएक्शन दिया है और उन्होंने सवाल खड़ा किया है कि आज तक Nitish Kumar ने कितने महादलितों और दलितों को राज्यसभा में भेजने का काम किया है। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट होने के लिए देखते रहें News4Nation.